दोस्तों सलाम नमस्कार, मैं आपका दोस्त आसिफ आपका स्वागत करता हूं अपने channel M J fly ash bricks पे। दोस्तों मैं आपसे एक बात साझा करना चाहता हूं, मुझे एक वीडियो बनाने के लिए तीन से सात दिन का समय लगता है। पहले मैं उस वीडियो के लिए स्टडी करता हूं और साथ ही साथ डिस्कस करता हूं अपने fly ash bricks manufacturer और रिसर्च करने वाले लोगों से, ताकि आप तक जानकारी सही और पूर्ण तरीके से पहुंचे। दोस्तों मेरा पिछला video fly ash bricks cost calculation का फार्मूले के साथ है, आप गूगल कर लीजिए, लेकिन आपको कहीं भी नहीं मिलेगा वो फार्मूला और कैलकुलेशन, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत करने के बाद वो फार्मूला ख़ुद से बनाया है, ताकि आप लोगों को वो दिक्कत ना हो जो मुझे हुआ या फिर और भी इंडस्ट्री में जो लोग नए आते हैं उनको होता है। तो अब ये आपका दायित्व तो बनता है कि आप चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। नोटिफिकेशन अगर आप नहीं चाहते तो बेल बटन ना दबाएं। और हाँ, अगर आपका सब्सक्राइब करने और वीडियो को लाइक करने में कोई पैसा लगता है तो आप ना करें, लेकिन अगर नहीं लगता है तो दोस्तों आप ज़रूर करें। जब भी कुछ जाने का इच्छा हो तो आप लोगों का स्वागत रहेगा मेरे channel M J fly ash bricks पे। तो आज का हमारा टॉपिक है वो है fly ash bricks के लिए जो mixing ratio होता है वो कितना होता है। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं वीडियो की तरफ और हम लोग डिस्कस करते हैं। दोस्तों सबसे पहले mixing जानने से पहले हम लोग एक एग्जाम्पल के तौर पे मैं आपको बता दूं कि सबसे पहले जब आप डॉक्टर के वहाँ किसी बीमारी का इलाज करवाने के लिए जाते हैं तो वो कोई डॉक्टर अच्छा अगर डॉक्टर होता है तो आपकी सही बीमारी जानने के लिए वो आपका टेस्ट कराता है, ठीक है। तो ठीक वैसे ही fly ash bricks का कंपोजिशन अगर ख़राब होता है तो वो एक बीमारी है, है ना। तो उसी बीमारी का इलाज करने के लिए सबसे पहले आपको जानना होगा कि आपका जो कंपोजिशन यूज़ कर रहे हैं वो कौन सा, मतलब उसकी क्वालिटी क्या है, उसका केमिकल कंपोजिशन, उसका केमिकल प्रॉपर्टीज़ क्या है, ठीक है। दोस्तों fly ash स्वतः तीन मिश्रणों से बनाया जाता है, जिसमें से पहला है अपना fly ash lime gypsum bricks mixing ratio. इसमें हम लोग यूज़ करते हैं fly ash, sand, sludge lime, gypsum, ठीक है। अब इसमें से अपना देखिए fly ash क्या होता है, ये अपना नेट, थर्मल पावर प्लांट का बाई प्रोडक्ट है। सैंड अपना रिवर से मिलता है। स्लज लाइम जो है अपना, ठीक है, ये स्लज लाइम हमको मिलता है, ये भी बाई प्रोडक्ट है पेपर इंडस्ट्री का, और भी बहुत सारे इंडस्ट्री इसका यूज़ करती हैं। और ये अपना जिप्सम है, है ना। तो इसका fly ash का हम जो इसमें कंपोजिशन रख सकते हैं वो है 50 से 60 परसेंट, सैंड का है 20 to 25 percent, sludge lime 15 to 22 percent और लाइम अपना ये जिप्सम है ये है 5 परसेंट, ठीक है। हम लोग यहाँ स्लज लाइम इसलिए डाला है कि ये स्लज लाइम बाई प्रोडक्ट होने के कारण ये हमको अस, मतलब काफ़ी सस्ते दाम में मिलता है और इसकी प्रॉपर्टी जो होती है वो ज़्यादा चेंज नहीं हुई रहती है। इससे अपना bricks का स्ट्रेंथ भी अप्रॉक्स 7.5 से ऊपर का ही आता है इस चूने के इस्तेमाल, ये स्लज लाइम इस्तेमाल करने से। स्लज का मतलब होता है बुझा हुआ और लाइम का मतलब होता है चूना।
ठीक है, तो अब देखिए ये, ये कंपोजिशन हम लोग यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये स्लज लाइम कई बार ऐसा होता है कि जैसे हमारे वहाँ है तो वहाँ पे स्लज लाइम हमें अवेलेबल नहीं होता है। ठीक है, या बहुत सारे जगह पे जहाँ पे पेपर मिल्स या इस तरीके के नहीं हैं जो चूना यूज़ करते हैं, ठीक है, तो वहाँ से बाई प्रोडक्ट के तौर पे स्लज लाइम निकलता है, लेकिन जहाँ पे अवेलेबिलिटी इसका नहीं रहता है वहाँ पे इसी स्लज लाइम को हम हटा के यहाँ पे हाइड्रेटेड लाइम डालते हैं। ठीक है, हाइड्रेटेड लाइम फिर हम यहाँ पे डाल। अब देखिए दोस्तों, ये अब ये भी अपना same fly ash lime gypsum bricks का mixing ratio है, सेम दिखने वाला रेशियो है, लेकिन यहाँ पे हमने स्लज लाइम हटा के हाइड्रेटेड लाइम डाल दिया। ठीक है, तो ये स्लज लाइम हटा के हमने हाइड्रेटेड लाइम डाला, तो ये हाइड्रेटेड लाइम का जो बॉन्डिंग का कैपेसिटी होता है, ठीक है, ये स्लज लाइम से ज़्यादा होता है, क्योंकि स्लज लाइम हमारा इस्तेमाल किया हुआ रहता है तो उसकी जो प्रॉपर्टीज़ होता है बॉन्डिंग वाला वो कुछ ख़त्म कम हो गया होता है। ठीक है, तो जब हम ये यूज़ करते हैं तो हम यहाँ पे fly ash का कंटेंट क्या करते हैं, पाँच परसेंट तक बढ़ा सकते हैं, है ना। अगर आपके वहाँ पे fly ash अगर सस्ता मिलता है तो आप इसका पाँच परसेंट बढ़ा सकते हैं, बाकी सारा कंपोजिशन सेम रहता है। लेकिन सबसे ज़्यादा यूज़ होने वाला पूरे इंडिया लेवल पे बात करें तो वो है अपना तीसरा वाला मिश्रण, ठीक है, जिसका हम डिस्कस करेंगे अभी। तो ये है अपना, ये है अपना fly ash bricks mixing ratio with cement. इसमें हम लोग fly ash जो रखते हैं वो फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट रखते हैं, ठीक है। सैंड जो हम लोग रखते हैं वो थर्टी टू फोर्टी परसेंट रखते हैं, सीमेंट जो अपना रखते हैं वो एट टू ट्वेल्व परसेंट रखते हैं। ये देखिए, ये स्टैंडर्ड mixing ratio है, ठीक है। अब इसके अलावा अगर आपके वहाँ fly ash महंगा मिलता है तो आप इसको कम कर दें, सैंड अगर सस्ता मिलता है तो सैंड बढ़ा दें। Fly ash मतलब सिक्सटी से ज़्यादा परसेंट अगर आप करते हैं तो उसके लिए आपको ज़रूरी है कि आप उसमें प्लास्टिसाइज़र यूज़ करें, ठीक है। फिफ्टी से अगर आप कम यूज़ करते हैं, ठीक है, तो इसमें चाहिए कि आपको ट्वेल्व परसेंट फिर सीमेंट रखना होगा, है ना। अगर आप इसको अगर फिफ्टी से कम करते हैं, क्योंकि अगर आ, आपको फिर स्ट्रेंथ अचीव करना होता है तो यहाँ से आप अगर कम करेंगे ना fly ash में फिफ्टी से, तो फिर आपको सीमेंट इंक्रीज करना होता है, क्योंकि आपको बॉन्डिंग बढ़ाना है। ये fly ash और सीमेंट आपको बॉन्डिंग का काम कर रहे हैं, है ना। ये सैंड है अपना फिलर का काम कर रहा है, ठीक है। तो एक मुट्ठी में, दोस्तों वीडियो लंबी ना हो इसके लिए मैं ये fly ash, सैंड और सीमेंट की क्या क्वालिटी हम लोग जो खरीदें तो चेक करें या फिर अपना ईंट बनाएं तो चेक करें, फिजिकल देख के सिर्फ, ठीक है। वो अगले वीडियो में मैं एक अभी एक घंटे, ये वीडियो अपलोड होने के जस्ट एक घंटे के बाद से मैं वो वीडियो भी डालूंगा, ताकि आप लोगों को दिक्कत ना हो कि ज़्यादा टाइम भी मैं आपका ना लूँ, ठीक है दोस्तों। तो ये अपना पार्ट वन रहेगा और पार्ट टू आपको अभी थोड़ी देर में ही, एक घंटे में ही आपको वो भी वीडियो मिल जाएगा। जब तक के लिए, जब तक के लिए आपसे लेता हूँ अलविदा। जय हिंद, जय भारत।